हेलो आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं विशाल और आप लोग मुझे विशाल सर के नाम से जानते हैं। देखिए, आजकल जो भी बच्चा competitive exam की तैयारी कर रहा है उसका दो बड़ा ही हॉट क्वेश्चन है, आज उसी पे बात की जाएगी। कहना क्या है, हमारी English दो भाग में बांटी गई है, एक होती है ग्रामर पोर्शन और जो दूसरा होता है वो होता है Vocabulary पोर्शन। तो ग्रामर पोर्शन में आपने रूल तैयार किए, उसको अप्लाई किया, आपका आंसर आ गया, आपने टिक कर दिया, हो गया। लेकिन जब बात आती है हमारी Vocabulary की, तो दो क्वेश्चन बन जाते हैं वहां पे। तो बच्चे अधिकतर उसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे तैयार करें और कितना तैयार करें। Vocabulary जब आप तैयार करने शुरू करते हैं तो दो क्वेश्चन ये कॉमन से आते ही होंगे आपके मन में कि कैसे तैयार करें यार और कितना तैयार करें। 100 तैयार कर लें, 500 तैयार कर लें, 1000 तैयार कर लें, कितना तैयार करें। competitive exam में कितना इनफ होगा, क्योंकि competitive exam ने कभी ये तो बताया नहीं कि इससे लेके यहाँ तक कि आप तैयार कर लीजिए या 100 500 तैयार कर लीजिए, उसी में से हम पूछेंगे, ऐसा तो होता नहीं है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे इन्हीं की, कैसे तैयार करना है वो भी आंसर मिलेगा और कितना तैयार करेंगे उसका भी आंसर आपको इसी वीडियो में आपको मिलेगा। तो बने रहिए अंत तक इस वीडियो के साथ। तो पहले बताते हैं कि कितना तैयार करना चाहिए। तो सबसे पहले आप 100 तैयार कर लीजिए। शुरुआत आप किससे करेंगे? 100 से। टारगेट बना लीजिए कि हमें 100 तैयार करने हैं, चाहे वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो, चाहे इडियम्स फ्रेजेस हो, चाहे हमारे एंटोनिम्स synonyms हो, कुछ भी हो, हम कितना तैयार करेंगे? 100 तैयार करेंगे ही करेंगे। तो हो सकता है उसको तैयार करने में आपको एक हफ्ता लगे, 10 दिन लगे। मैं तो कहता हूं कि आप एक महीना ले लीजिए, आप एक महीने में 100 तो तैयार कर लेंगे। जब एक बार आपने 100 तैयार कर लिया तो आपका अगला काम क्या है? हर दिन, एक बार फिर से सुनिए, आपका अगला काम क्या है? हर दिन उसमें 5 ऐड करना है। क्या करना है? हर दिन उसमें सिर्फ 5 आपको ऐड करने हैं। ये प्रोसेस आपको कब तक कंटिन्यू करना है, है ना, कब तक कंटिन्यू करेंगे ये प्रोसेस? आप जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक आप इस प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे। डेली 5 आप उसमें ऐड करेंगे ही करेंगे Vocabulary के हर पार्ट में। मैं खाली एक पार्ट की बात नहीं कर रहा हूं कि आप लोग एंटोनिम्स synonyms में ही 5-5 ऐड करें, जितने भी Vocabulary में आती है, इवन आपकी स्पेलिंग मिस्टेक में भी आप 5 स्पेलिंग डेली तैयार कीजिए। मैं डेली Vocabulary क्लास तो ले ही रहा हूँ, जिससे आप लोगों की स्पेलिंग एरर की तो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। वहाँ पे मैं 5 Vocabulary दे रहा हूँ। तो बात करते हैं इसी टॉपिक के बारे में।
रोज पाँच ऐड करेंगे। अगर मैं कहता हूँ पाँच आप नहीं ऐड कर सकते, हर में दो तो ऐड कीजिए, दो ऐड करेंगे, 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 तो दो ऐड करेंगे। तो अगर हमारे पांच चीज़ें आती हैं, हमारा क्या क्या आता है एक बार उसके भी देख लेते हैं। एक तो हमारा एंटोनिम्स आ जाता है, SYNONYMS आ जाता है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ जाता है, उसके बाद स्पेलिंग एरर भी आ जाता है, और कभी-कभी PHRASAL VERBS भी आ जाते हैं। इन सब में हम अपने दो दो तीन तीन ऐड करते जाएंगे, कभी भी घटाएंगे नहीं। अगर आपने दो ही ऐड करने हैं तो डेली का नियम बना लीजिए कि हम दो तो ऐड करेंगे ही। तो आप दो ऐड करेंगे, दो चार छः आठ दस बारह, बारह हो गया हर दिन की। ये प्रोसेस आप कंटिन्यू करते रहिए। कब तक करते रहिए? जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता। जब सिलेक्शन हो जाएगा तो आपकी जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी। तो और एक काम और आपको साथ में करना है, और वो काम क्या आपको करना है, Sunday, Sunday, Sunday revision. Sunday आपको रिवीजन करना है। शुरुआत में सौ तैयार किया, अगला आपने दस ऐड कर लिया उसमें, तो कितना हो गया, one one ten. Sunday revision, Sunday revision इस दस का। अगले संडे पहुंचते पहुंचते आप लोगों ने साठ इसमें और ऐड कर लिए, कितना हो गया, वन हंड्रेड सिक्सटी। फिर संडे रिवीजन, ये प्रोसेस आपको कंटिन्यू करना है। तो अब यहाँ पे ये क्वेश्चन हमने अब अपना पा लिया, उसका आंसर पा लिया कि कितना तैयार करेंगे। शुरुआत में सौ, फिर उसमें आप अपने हिसाब से जितनी भी आपकी कैपेसिटी है लर्निंग की, पाँच रोज आज कर सकते हैं, लेकिन हर चीज़ में, ऐसा नहीं सिर्फ एक में, हर में जो भी आपकी English grammar में, सॉरी English vocabulary में है, चाहे वो एंटोनिम्स हो, SYNONYMS हो, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो, इडियम्स फ्रेजेस हो, कुछ भी हो, उसमें आपको एक निश्चितली अमाउंट ऑफ Vocabulary ऐड करनी है। तो अब बात करते हैं दूसरा हमारा जो हॉट क्वेश्चन है वो है कैसे तैयार करें, है ना। सौ ही याद करने में लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है, तो जब उसमें Vocabulary आप बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे तो एक स्टेज ऐसी आएगी कि याद होना मुश्किल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? याद होना मुश्किल हो जाएगा। अगर शुरुआत के आपने सौ वर्ड्स वन वीक में तैयार किए हैं तो अगले जो आपको तैयार करने होंगे सौ से पाँच सौ पहुंचने तक, तो वही स्पीड आपकी नहीं रहेगी या उसी प्रोसेस से आपको याद भी नहीं होगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं।
अगर आप लोग क्लासिकल अप्रोच याद करने की ले रहे हैं, वो वाली अप्रोच ले रहे हैं जो स्कूल के समय में हमारी थी, क्या करना, कॉपी लिया, किताब लिया, रटना शुरू कर दिया फटाफट, एक ही स्पेलिंग को कई बार बोल रहे हैं, कई बार बोल रहे हैं और याद हो गया दिमाग में। लेकिन क्या होता है कि दिमाग एकदम अजीब तरीके से काम करता है। क्या होता है, शुरुआत के सौ वर्ड तो अच्छे से याद करा देगा आपको, फटाफट आप पढ़ते जाएंगे, बोलते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, बोलते जाएंगे। लेकिन जब आप वन ज़ीरो वन पे बोलिंग शुरू करेंगे तो आपकी स्पीड क्या हो जाएगी, लर्निंग की डाउन हो जाएगी। उस स्पीड से चीज़ें याद आपको नहीं होंगी। ये एकदम बेसिक चीज़ है दिमाग की कि सौ तक अच्छे से, फिर उसके बाद स्पीड स्लो, फिर जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे लर्निंग की स्पीड आपकी स्लो होती जाएगी, उतनी देर में उतनी चीज़ें आपको लर्न नहीं होंगी। तो कर क्या सकते हैं, तो उस समय क्या कर सकते हैं, देखिए एक एग्जाम्पल देखते हैं छोटा सा। अगर मैंने आपको एक पिक्चर की कहानी सुनाई है ना, तो आपको वो याद रहेगी। अगर मैं आपको एक महीने बाद भी पूछूंगा वो आपको याद अच्छे से रहेगी। अच्छे से नहीं रहेगी तो भी कुछ परसेंट आप भूल जाएंगे, लेकिन नॉर्मली आप कहानी को अच्छे से हमें एक्सप्लेन कर देंगे। लेकिन अगर वही पिक्चर मैं आपको दिखा ही दूं ना, तो, तो पहले अगर आप हमें साठ, तो पहले अगर आप हमें साठ परसेंट कहानी बता रहे थे तो इस बार आप हमें अस्सी परसेंट कहानी बताएंगे, तो अच्छी बात है, हमें साठ की जगह अभी आज अस्सी तक याद हो गया। अगर उस ही पिक्चर को आप किसी और को भी साथ में बैठ के दिखा दें, उसी मूवी को किसी और को बैठ के साथ में उसके दिखा दें एक बार, या खुद भी देख लें उसी मूवी को, तब क्या होगा, तब आपको वो नब्बे से नाइन्टी फाइव परसेंट अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आपको याद रहेगा। इससे क्या पता निष्कर्ष निकल रहा है, क्या पता चल रहा है हमें, इससे ये पता चल रहा है कि एक तरीके से दिमाग में चीज़ें नहीं जाएंगी। आप खाली क्लासिकल अप्रोच अपनाएंगे तो एक टाइम के बाद वो अप्रोच से चीज़ें उतनी अच्छे से याद नहीं होंगी, तो दूसरा तरीका अपनाना पड़ेगा। कुछ समय दूसरा तरीके से कुछ सेंटेंस को रटेंगे, वो काम नहीं करेगा तो तीसरा तरीका। अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं जिससे आप Vocabulary को लर्न कर सकते हैं अधिक समय तक। आप तीसरा तरीका अपनाइए। फिर उसके बाद जब आपको वो तरीके में भी कुछ प्रॉब्लम होगी, मुझे कॉमन सी बात है कि अगर कोई नया तरीका लेंगे तो उसमें प्रॉब्लम तो आएगी, तो फिर क्लासिकल अप्रोच की तरफ मूव कीजिए, मिक्स कीजिए, सारी अप्रोच को मिक्स कीजिए।
तीनों जितने भी तरीके हैं आपके लर्निंग के, आप उनको मिक्स कीजिए। क्यों आप खाली क्लासिकल अप्रोच को ले, तो वहाँ पे चीज़ें अच्छे से अधिक समय तक याद रहेगी। तो अब बात करते हैं वो अप्रोच क्या हो सकती है याद करने की, वो कौन सी अप्रोच होगी। तो पहली अप्रोच तो आपको मैंने पहले ही बता दी कि आप कॉपी उठाइए, रटना शुरू कीजिए, सुबह से शाम तक बैठेंगे, पचास Vocabulary आप रट डालेंगे। होगा क्या, अगले दिन पचास में दस भूल जाएंगे, चालीस तो याद रहेगी। एक हफ्ते बाद तो और दस भूल जाएंगे, तभी तीस याद रहेगी। एक हफ्ते में आपने अगर उस तीस को रिवाइज कर लिया तो वो तीस अच्छे से तैयार। दूसरी अप्रोच क्या हो सकती है? दूसरी अप्रोच हो सकती है हमारी रिलेट करने की। जब आप चीज़ को रिलेट कर देते हैं एक से दूसरे में, तो वहाँ पे वो चीज़ अच्छे से अधिक समय तक याद रहती है। एग्जाम्पल देखिए कैसे चीज़ों को रिलेट करेंगे। मैंने कहा गो टू द डॉग्स, क्या कहा मैंने? गो टू द डॉग्स। कहा go to the dogs. Go to the dogs का क्या मतलब हुआ? गो टू द डॉग्स का मतलब ये नहीं हुआ कि डॉग के पास चले जाओ। गो टू द डॉग्स का ये मतलब हुआ बर्बाद हो जाना। एक और देखिए जरा, ये दोनों फ्रेजेस हैं, keep the wolf from the door. इसका क्या मतलब है? वुल्फ भेड़िया है ना, फ्रॉम द डोर, डोर के बाहर रखना, भेड़ियों को डोर के बाहर रखना। अब इसको रिलेट करेंगे और इसका एग्जैक्ट मतलब देखेंगे क्या है। पहला क्या था हमारा? गो टू द डॉग्स, मतलब क्या वो बर्बाद हो जाना। अब इसको कैसे रिलेट करेंगे आप चीज़ों को, इस PHRASAL VERB को आप कैसे रिलेट, सॉरी ये जो हमारी सेइंग है इसको कैसे रिलेट करेंगे? क्या मतलब go to the dogs, dogs के पास जाओ। जब आप कोई डॉग्स के पास जाएंगे तो वो आपको क्या करेगा, खेलेगा तो है नहीं, अगर कोई जंगली डॉग्स होगा क्या करेगा, आपको काट ही लेगा। काट लेगा तो आपकी हालत क्या हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, ठीक है, कपड़े फाड़ देगा, तो यानी कि वो क्या कर देगा, बर्बाद कर देगा आपको। तो इस तरीके से आपको ये अधिक समय तक याद रहेगा। अगर जब भी आपको ये आएगा आप, आपके सामने गो टू द डॉग्स, तो आपको वही डॉग्स की कहानी याद आएगी। दूसरा क्या है, keep the wolf from the door. इसका मतलब हुआ कि हमारा भुखमरी यानी कि गरीबी को डोर के बाहर रखना, यानी कि गरीबी को अपने से दूर रखना। अब कैसे इसको आप रिलेट करके समझ सकते हैं। वुल्फ भेड़िया, और डोर मीन्स दरवाज़ा, दरवाजे के बाहर भेड़िए को रखना। अगर भेड़िया अंदर आएगा तो क्या करेगा, आप लोग को मार देगा, है ना। और गरीबी क्या करती है, अगर वो अंदर आएगी, घर के अंदर गरीबी रहेगी ज़्यादा, तो भी क्या करेगी, आपको मार ही देगी। तो इस तरीके से चीज़ों को हमें रिलेट करना चाहिए। अब ये अगर चीज़ आपको याद रहेगी कि वुल्फ मीन्स हमारा भेड़िया और डोर मीन्स दरवाज़ा, हमें दरवाजे के बाहर क्या रखना है, भेड़िए को रखना है, यानी कि हमें गरीबी को डोर के बाहर रखनी है, यानी कि भुखमरी को दूर रखना। तो चीज़ें आपके दिमाग में अब बैठे रहेगी। जब भी आपको ये मुहावरा आपको दिखेगा keep the wolf from the door, तो आपको वही चीज़ याद आएगी, गरीबी, दरवाज़ा, वुल्फ, दरवाज़ा। तो इस तरीके से हम अपना ये दूसरा अप्रोच लेके चल सकते हैं जिसमें हम चीज़ें रिलेट कर सकते हैं। एक अप्रोच होती है वो जो ये थिंकिंग की, ठीक है, थिंकिंग की यानी कि अगर आपको कोई चीज़ आपको याद करनी है, कोई वर्ड याद करना है, स्पेलिंग में भी कुछ याद करना है, तो आप उसके बारे में थोड़ा सा सोच लीजिए, कोई कहानी हल्की सी सोच लीजिए उसके बारे में, तो वो आपको अधिक समय तक याद रहेगी। तो जब आप इन तीनों का मिक्सचर कर देंगे याद करने में, मतलब क्या, कुछ को क्लासिकल अप्रोच से याद करेंगे, उसी में कुछ वर्ड्स को थिंकिंग से याद करेंगे और उसी में कुछ को रिलेट करके याद करेंगे, तो इन तीनों को मिला देंगे तो आप अधिक से अधिक वर्ड्स को, अधिक से अधिक Vocabulary को कम समय में अधिक टाइम तक याद रख सकते हैं। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। तो इस कॉन्सेप्ट से अगर आपको ये जानकारी मिल गई है कि हमें Vocabulary के साथ क्या डील करना चाहिए, किस तरीके से हमें डील करना चाहिए और कितनी Vocabulary याद करनी है, तो एक बार इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।